जय हिंद दोस्तों, स्वागत है Vijaypath defence education palampur में। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे 27_November_2020 के मोस्ट इंपॉर्टेंट CurrentAffairs के क्वेश्चन, जो कि आपके स्टेट और सेंट्रल exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप हमारा बेसिक कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री तरुण गोगोई का 23_November_2020 को निधन हो गया? असम, झारखंड, बिहार या फिर पंजाब? तो इसका सही आंसर है असम। असम के ये मुख्यमंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने मुक्त आकाश निगरानी संधि से औपचारिक रूप से खुद को हटा लिया है? रूस, यूक्रेन, अमेरिका, तुर्की। तो इसका सही आंसर है अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने महा आवास योजना नामक एक नई ग्रामीण आवास परियोजना शुरू की है? तो इसका सही आंसर है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ने महा आवास योजना नामक एक आवास परियोजना की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा बैंक दुनिया का पहला ऐसा बैंक बन गया है जिसके ट्विटर हैंडल पर फॉलोवर्स की संख्या 10 लाख के पार पहुंच गई है? तो इसका सही आंसर है भारतीय रिजर्व बैंक। दुनिया में ऐसा आरबीआई पहला बैंक है जिसके ट्विटर हैंडल पर फॉलोवर्स की संख्या 10 लाख के पार पहुंच गई है। रिपीटेड क्वेश्चन है पिछली वीडियो का। आरबीआई को सेंट्रल बैंक के नाम से भी जानते हैं और आरबीआई के जो वर्तमान के गवर्नर है उनका नाम है शक्तिकांत दास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने चंद्रमा से लूनार रॉक्स के नमूने लाने के लिए नवंबर 2020 के अंत तक चंद्रमा पर एक मानव रहित अंतरिक्ष यान भेजने की योजना बना रहा है? तो ऐसा कौन सा देश है? उसका नाम है चीन। तो चीन मानव रहित अंतरिक्ष यान भेजने जा रहा है जो कि चंद्रमा से रॉक्स के नमूने लेकर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने 23_November_2020 को किस ऐप का अंतर्राष्ट्रीय संस्करण पेश करने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर है उमंग ऐप। उमंग ऐप को जो है वो इंटरनेशनल बनाने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका के निर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन ने क्लाइमेट चेंज की जिम्मेदारी के लिए किसे नियुक्त किया है? तो इसका सही आंसर है जॉन कैरी। हाल में ही अमेरिका के नए राष्ट्रपति बने हैं जो बाइडेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने प्रतिवर्ष आयोजित होने वाले इंडिया इंटरनेशनल चेरी ब्लासम महोत्सव को कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण रद्द कर दिया है? तो उसका सही आंसर है Meghalaya. India international cherry blossom महोत्सव जो है वो मेघालय में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने 24_November_2020 को कितने मोबाइल ऐप ब्लॉक कर दिए हैं? 73, 61, 43 या फिर 24? तो 24_November_2020 को भारत सरकार ने 43 ऐप्स को बंद कर दिया है। जनवरी 2020 से ही काफ़ी सारे ऐप जो है वो भारत सरकार द्वारा बैन किए गए हैं, जिसमें से जो सबसे फेमस था वो था हमारा टिकटॉक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस श्रृंखला ने 48वें इंटरनेशनल एमीज में सर्वश्रेष्ठ ड्रामा सीरीज का पुरस्कार जीता है? तो दिल्ली क्राइम जो है वो एक शॉर्ट फिल्म है जिसको वेब सीरीज कहा जाता है, तो दिल्ली क्राइम ने जो है ये अवार्ड जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय खिलाड़ी को ICC player of the cricket decade award के नाम से नामित किया गया है? तो इसका सही आंसर है विराट कोहली को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक गंभीर चक्रवाती तूफान निवार 25 नवंबर को किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के तटों पर अपना कहर बरपा रहा है? तो एक नया तूफान है जिसका नाम है निवार। तो निवार जो है वो तमिलनाडु और पुडुचेरी के तट पर अपना कहर बरसा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी को ओडीआई के क्रिकेट अवार्ड प्लेयर के तौर पर नामांकित नहीं किया गया है? तो स्टीव स्मिथ को जो है वो नामांकित नहीं किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की किस राज्य सरकार ने एक ऐसा अध्यादेश स्थगित किया है जिसमें अपमानजनक सामग्री के लिए जेल की सजा के साथ दस हजार जुर्माने का भी प्रावधान है? तो अध्यादेश अभी हाल में ही भारत सरकार ने स्टार्ट किया था, तो केरल ने जो है उसको स्थगित किया है और इसके साथ साथ दस हजार जुर्माने तथा जेल की सजा भी सुनाई जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के तौर पर इंटरनेशनल एमी अवार्ड 2020 किस अभिनेता ने जीता है? तो इंटरनेशनल एमी अवार्ड 2020 जो है वो बिली बैरेट ने जीता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है CurrentAffairs का और अवार्ड से रिलेटेड क्वेश्चन आपके हर exam में देखने को मिलते हैं। लास्ट क्वेश्चन है वीडियो का, अफगानिस्तान 2020 सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, अफगानिस्तान 2020 सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो इनका प्रतिनिधित्व किया था एस जयशंकर ने, जो कि भारत के विदेश मंत्री हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, आप हमारे व्हाट्सएप पर भी जुड़ सकते हैं, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।